नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। study for civil services के ऐप से कोई भी test series, कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ अगर आप परचेस करते हैं और उसमें कूपन कोड लगा देते हैं पेमेंट करने से पहले अप्लाई कूपन की जगह पे Gyan sir, स्मॉल लेटर में है सब बिना किसी स्पेस के, ये कूपन कोड लगा के 50% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। 31 मई तक है ये सिर्फ और सिर्फ ऐप वाले कोर्सेज में एप्लीकेबल है ये, ठीक है। तो study for civil services में कई सारी test series हैं, यूके पीएससी है, bpsc है, UPPCS है, aro aro है, beo वाली है, है ना। test पीडीएफ में कई सारी पीडीएफ होती हैं और कोर्सेज में भी कई सारे कोर्सेज, स्टडी मटेरियल और वीडियो कोर्सेज भी हैं। UPPCS एग्रीकल्चर सर्विसेज वाला भी कोर्स है, कई सारे और कोर्स आने वाले हैं इसमें।
Hello everyone, welcome you all to study for civil services. और आज की इस क्लास में हम लोग February महीने के वो इंफॉर्मेशन को देखेंगे जो कि PIB में हमारे लिए बहुत जरूरी रही। वो सारी समरी को हम यहाँ पर कवर कर लेंगे PIB की, ताकि आपका current अफेयर का कोई भी फैक्ट यहाँ पर मिस ना हो और वो वाला फैक्ट जो कि हमारे अभी पूरे महीने में सबसे ज्यादा जरूरी हमको पढ़ने को है, तो उसी को हम लोग यहाँ पर आज कवर कर रहे हैं। ऑलरेडी हिंदी माध्यम में जनवरी महीने की PIB समरी को अपलोड किया जा चुका है। ये February महीने की PIB समरी आपके सामने है। तो February महीने की PIB समरी को शुरुआत करते हैं। और एक बात आप सभी लोगों के लिए वेरी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन कि ये है हमारा पेड ग्रुप। आप कभी भी चाहो तो इस पेड ग्रुप को ज्वाइन करो, क्योंकि अगर देखो यार आपको पीडीएफ चाहिए तो आपको पेड ग्रुप ही ज्वाइन करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें मैं आपको पूरा कवर नहीं करवा पाऊंगी। आप जो काफी हद तक मैं आपको चीजें यहाँ पे बताऊंगी, पर कुछ चीजें ऐसी होंगी जो आपको पेड ग्रुप के माध्यम से ही कवर करनी पड़ेंगी। तो आप लोगों से एक गुजारिश है मेरी कि आप सभी लोग पेड ग्रुप को अभी के अभी ही ज्वाइन कर लीजिए, ताकि आपकी कोई भी इंफॉर्मेशन ऐसी पेंडिंग रहे ही ना, आपको सारा का सारा वहीं पर ही कवर हो जाए। ठीक है, तो पेड ग्रुप को ज्वाइन करो ताकि आप लोगों को फायदा मिले। बाकी ये है देखो आर्टिकल्स, इंडेक्स है पूरा, तटों की रक्षा के ऊपर पढ़ेंगे, नौसेना नागरिकों का सम्मान, समुद्री संचालन का डिजिटलीकरण, अंतरिक्ष रक्षा का संवर्धन, भारत यूएई निवेश प्रोत्साहन। तो इस प्रकार से हमारे काफी सारे current affairs होंगे जो कि मैं सारा नहीं कवर करवा पाऊंगी, तो इसलिए आप लोगों से ये गुजारिश रहेगी कि आप सभी लोग पेड ग्रुप को ज्वाइन करें और जो भी इंफॉर्मेशन आप पेड ग्रुप से ही यहाँ पर लेते रहेंगे। बाकी देखो ये सारे करंट अफ-, ये सारे टॉपिक्स हैं, मैं आपको दिखा देती हूँ कि इस पूरे की पूरी पीडीएफ में आपके ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स रहेंगे ताकि आपके सारे की सारी चीजें बिल्कुल आसानी से कवर होते रहें। फिर उसके बाद भविष्य कौशल, सौर ऊर्जा के ऊपर, कोचिंग के ऊपर, आईएएफ के ऊपर, कौशल भारत के ऊपर, ग्रीन वॉशिंग के ऊपर, महिला सुरक्षा योजना के ऊपर, न्यूरोवास्कुलर के ऊपर, संत रविदास के सम्मान के ऊपर, तो इस प्रकार से रहेगा। तो सबसे, सबसे पहले हम लोग शुरुआत करने जा रहे हैं भारत के तटों की रक्षा को, क्योंकि भारत जो है वो बहुत बड़ा हिस्सा तटों का आपस में शेयर करता है। तो तटों की रक्षा के लिए सबसे जरूरी यहाँ पर भारतीय तटरक्षक होता है, आईसीजे, जिसे इंडियन कोस्ट गार्ड कहते हैं। उसकी स्थापना 1 February को हुई थी, इसलिए भारतीय तटरक्षक जो है दिवस उस दिन मनाया गया है। तो 2024 को 48वां स्थापना दिवस मनाया गया था, जो कि 1977 में बनाई गई थी। एक सौ बावन जहाज और 78 विमानों के बेड़े के साथ जो है आईसीजी ने 2030 तक ये जो है डिसाइड करा है कि वो अपने बल स्तर को 200 सतह प्लेटफॉर्म और 100 विमानों तक विस्तार करेंगे, इसको बढ़ाने की पूरी कोशिश करें। उनका जो अपना आदर्श वाक्य है, जिसे हम कहते हैं उनका मोटो, क्या है उनका मोटो? वयम रक्षा, हम रक्षक हैं। और इसी में ही वो अपने समुद्री क्षेत्रों में हर समय निगरानी रखना, जहाज विमानों को तैनात करने के लिए, समर्पित करने के लिए हमेशा से वो तैयार है। तो इस प्रकार की चीजें वो हमेशा ही तैयार रखेंगे। एक तो ये छोटी सी बात याद रखिएगा। बाकी फिर आता है ऐसे ही भारतीय नौसेना नागरिकों का सम्मान। अब उसको भी देख लेते हैं नौसेना नागरिकों के ऊपर। तो एक मिनट रुकेंगे, छोटा सा आगे हो जाता है कभी कभी ना, इस तरीके से आगे बढ़ जाता है। तो नौसेना नागरिकों का सम्मान के लिए, क्योंकि अभी नौसेना के जो हमारे हमारे अफसर हैं सारे, जो वहाँ पे कर्मी हैं, उनमें प्रशासन दक्षता और कल्याण को बढ़ावा देने के लिए 2024 को कैसा वर्ष घोषित करा है? नौसेना नागरिकों का वर्ष जो है वो घोषित किया गया। ये इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आपके लिए हो जाएगी। अब ये अगर हमने नौसेना नागरिकों का वर्ष घोषित किया है तो कुछ खास बात होगी इसमें, बिल्कुल। इसमें उनको प्रशासनिक दक्षता, डिजिटल पहल, प्रशिक्षण कार्यक्रम, कल्याणकारी गतिविधियां, ये सब जो है वो बताई जाएंगी और ज्यादा सिखाई जाएंगी, ताकि वो लोग अपने कमांड के मुख्यालय, डॉक यार्ड, आई डिपो, प्रतिष्ठान, इन सबको लिए और ज्यादा बढ़ावा जो है वो दे सके। तो ये था एक। ऐसे ही एक और है समुद्री संचालन का डिजिटलीकरण। देखो आप देख रहे हो अभी तक मैं सारा कुछ समुद्र से जुड़ा हुआ आपको बता रही हूँ कि भारत की समुद्र की जो पूरी तट रेखा है वो काफी बड़ी यहाँ पर शेयर करते हैं, चार हजार से ज्यादा हम लोगों का समुद्री से पूरी एक रेखा है, चार हजार सोलह किलोमीटर की है करीब, जिसमें हमारा इस तरीके से बनता है पूरा साउथ का, इस तरीके से इधर हमारा पड़ता है लक्षद्वीप और इधर आता है अंडमान और निकोबार द्वीप। तो ये द्वीप हमारे भारत के बहुत अभिन्न हिस्से हैं और इन्हीं सब के लिए समुद्री संचालन का डिजिटलीकरण जो है वो किया जा रहा है। जो हमारे जलमार्ग मंत्री हैं सर्बानंद सोनोवाल, उन्होंने सागर सेतु और इन सब पर डिजिटल मॉड्यूल तैयार करे हैं। सागर सेतु नाम से है यहाँ पर डिजिटल प्रणाली है जिसमें हम लोग सरकारी जितने भी अधिकारी हैं, बंदरगाह को चलाने वाले हैं, समुद्र व्यापार करने वाले जितने भी लोग हैं, वो सब मिल करके जितना भी इनका काम वाम होता है वो सब कुछ इलेक्ट्रॉनिक के माध्यम से करेंगे, सब कुछ डिजिटल के माध्यम से ही करने वाले, ताकि समुद्र के क्षेत्र में भी हम लोग हर तरीके से जो डिजिटलाइकरण बढ़ाते हैं उसको और ज्यादा सुव्यवस्थित और आधुनिक कर सके, क्योंकि आज के समय की ये डिमांड है कि हर चीज को आधुनिक करना है। आधुनिक करना आज के समय की बहुत बड़ी डिमांड भी कह लो और जरूरत भी है। तो जरूरत को पूरा करने के लिए जो है ये शुरुआत की जा रही है। मेरे हिसाब से ये काफी सही सोच है, काफी सही पहल है जो कि अब लागू होने की आवश्यकता भी थी। हमेशा से सोचा जा रहा है कि इसको लागू करेंगे करेंगे, पर अब इसको फाइनली लागू किया गया है, तो ये काफी बड़ी और बढ़िया चीज लग रही है मुझको। तो इस तरीके से ही इसमें ये नया चीज स्टार्ट हुई है। ठीक है भाई, याद रखिएगा, हम काफी कुछ समुद्रों के बारे में ही पढ़ रहे हैं। आप लोगों से मेरा एक सवाल है कि भारत का कौन सा राज्य है और कौन सा केंद्र शासित प्रदेश है जो सबसे बड़ी तट रेखा जो है वो शेयर करता है? ठीक है, ये जरा कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताइएगा। चलिए ऐसे ही अगले अगले आर्टिकल पे बढ़ते हैं जो कहता है अंतरिक्ष रक्षा के ऊपर। अभी हमने तट रक्षा पढ़ा, अब आएगा अंतरिक्ष रक्षा। अब भाई देखो, अंतरिक्ष रक्षा को संभालने के लिए डीआरडीओ है। डीआरडीओ पूरा रक्षा मंत्रालय के का ही तो पूरा देखता है। तो डीआरडीओ की एक ब्रांच है जिसे कहते हैं प्रौद्योगिकी विकास निधि, टीडीएफ। इन्होंने ग्रीन प्रोपल्शन सिस्टम यहाँ पे शुरुआत करा है PSLV C fifty eight mission के तहत, जो कि बेंगलुरु में है। बेंगलुरु के startup Bellatrix aerospace private limited द्वारा जो है पूरा तैयार किया गया है। ठीक है, बेंगलुरु में इसरो के इस ट्रैक में पीएसएलवी में लगा करके इस पूरे को तैयार किया गया है, जिसमें क्या होगा कि निम्न कक्षा वाले स्थान के लिए भी एक गैर विषैले, जिसमें कोई विष ना हो, कोई टॉक्सिक ना हो, कोई विष जहर ना हो और पर्यावरण के अनुकूल हो, ऐसी एक प्रणाली का निर्माण हुआ है। तो सवाल पूछा जाता है किसने निर्माण किया है, तो डीआरडीओ द्वारा निर्माण किया गया है। ये काफी इंपॉर्टेंट चीज है। ठीक है, तो इस तरीके से याद रखिएगा, डीआरडीओ ने मेक इन इंडिया पहल के तहत इसको शुरुआत किया है। ऐसा नहीं कि हम, आपको भी पता है कि हम लोग अपना अंतरिक्ष हो चाहे हमारा डिफेंस हो, उसके भी हम अंदर भी हम काफी आत्मनिर्भर हो रही हैं। ऐसा नहीं कि हम सब कुछ ही सिर्फ बाहर से ही मंगवाते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। ये हम लोग सब अब बहुत सी चीजें जो है वो खुद से भी बनाती हैं। अब हमारा ये काफी बड़ा योगदान है। ठीक है, ऐसे ही आगे बढ़ते हैं। भारत और यूएई के निवेश में प्रोत्साहन हुआ गया है। क्यों? क्योंकि अभी हमारे जो प्रधानमंत्री हैं और जो उनकी केंद्रीय मंत्रिमंडल है, उन्होंने मिलकर के ये सोचा है कि भारत और यूएई, संयुक्त अरब एमिरेट्स, यूएई कहते हैं इसको, जिसका जो राजधानी है वो अबू धाबी है, जो कि अभी बड़ा न्यूज में था क्योंकि वहां पर एक मंदिर बनाया गया जिसका नाम है बैप्स मंदिर। बहुत इंपॉर्टेंट है ये बैप्स मंदिर, स्वामी नारायण अक्षरधाम टेम्पल के लाइन पर ही वहां पर बनाया गया है अबू धाबी में। दुबई में नहीं बनाया गया। वैसे दुबई जो है, बहुत बच्चों को एक कंफ्यूजन रहती है कि दुबई एक अलग कंट्री है। नहीं भाई, यूएई में आता है दुबई, वहां की सबसे बड़ी ये शहर है, सिटी है वहां का, लेकिन वहां की राजधानी भी नहीं है और ना ही कोई अलग ही देश है। तो अभी प्रधानमंत्री ने ये डिसाइड करा है कि हम इनके बीच में, हम दोनों कंट्रीज बीच में द्विपक्षीय निवेश संधि को यहाँ पर लेकर के आ रहे हैं। द्विपक्षीय निवेश संधि, द्विपक्षीय मतलब दो देशों के बीच में, दो पक्ष हो गए ना, और निवेश एक दूसरे के देशों में निवेश करेंगे, जिससे क्या होगा, भारत के, भारत के लोग जो है, भारत के जो बिजनेसमैन है वो यूएई में निवेश करेंगे और यूएई के बिजनेसमैन भारत में निवेश करेंगे, जिससे विदेशी निवेश भी आपस में बढ़ेगा। और अब ऑब्वियस सी बात है, जब भी निवेश होता है तो रोजगार जो सृजन है उसकी उम्मीद ज्यादा बढ़ जाती है, क्योंकि ये सीधे रोजगार से ही जुड़ा हुआ होता है, ठीक है। तो आत्मनिर्भर भारत भी बढ़ेगा, और जो हम हमेशा कहते हैं कि अपने पड़ोसियों से, अपने आस पड़ोस के देशों से, अपने दूर दराज के देशों से बना के रखनी चाहिए, तो वो वाला सपना पूरा करने के लिए एक नई पहल की जा रही है। तो आप लोगों को इस प्रकार से इन पहलों के बारे में याद रखना है कि क्या क्या हुई थी, ठीक है। ऐसा आता है सी एम पी एफ ओ की डिजिटल प्रकृति, ठीक है। अब इन्होंने जैसे सी एम पी एफ ओ क्या है, कोयला खदान भविष्य निधि संगठन, उन्होंने एक वेब पोर्टल बनाया है सी केयर्स के नाम से, सी केयर्स ये लॉन्च किया। सी का मतलब कोयला, तो यहाँ पर जो कोयला क्षेत्र में जो ये था पूरा ये सी एम पी एफ ओ, ये 1948 में बनाया था, जिसमें ये श्रमिकों को सामाजिक सुविधा भी प्रदान करते हैं और पूरे प्रकार से ये हमारे पेंशन भी देते हैं, उनको सब कुछ प्रोवाइड करते हैं। तो सी केयर्स है यहाँ पर, जो कि क्या काम करेगा, ये वहां पे काम करने वाले जितने भी लोग हैं, ठीक है, वहां पर जितने भी लोग काम करते हैं कोयला कंपनी में, उनकी आवश्यकताओं के हिसाब से उनको कागज रहित कार्य प्रणाली देगा। दूसरा, उनकी शिकायतें निवारण देखेगा, उनके दावों का समयबद्ध और सटीक रूप से निस्तारण हो सके। मतलब कि सीधी सी बात है, कोयला के क्षेत्र में भारत में काम करने वाले जितने भी लोग हैं यहाँ पर, जैसे आज के समय में 3.3 लाख भविष्य निधि ग्राहक हैं, 6.1 लाख पेंशन भोगी हैं, तो इन सब के जितने भी लोग हैं इन सबको यहाँ पर लाभ पहुंचाया जाएगा। सी केयर्स के नाम से ये कहा जा रहा है कि भाई जो कोयला विभाग है वो आपकी यहाँ पर परवाह करता है, केयर करता है। तो उसी के, उसी के उसमें जो है इस पूरे को शुरुआत की गई है। क्लियर हुआ सभी लोगों को? तो इस तरीके से है ये डिजिटल, जो हम कह रहे हैं ना कि हमें डिजिटलाइज होना है, ऐसे करना है, तो इस तरीके से उसी को बढ़ावा देने के लिए इसको शुरुआत किया गया है, ठीक है भाई। ऐसे ही अगला आ रहा है यूपीआई का वैश्विक। आप सभी लोग जानते हैं यूपीआई के बारे में, सभी लोगों को पता है यूपीआई का अर्थ क्या है। इसकी फुल फॉर्म होती है यूनाइटेड पेमेंट्स इंटरफेस। सभी लोग यूपीआई करते हैं, इवन पांच रुपए और दस रुपए के लिए भी यूपीआई करते हैं लोग, आप इस बात को जानते भी हो। तो वही यूपीआई जो है अब यहाँ पर वैश्वीकरण हो जा रहा है, ये बहुत सारी जगह पर आप इस्तेमाल कर सकते हो। अभी फ्रांस जो है, फ्रांस भारत में आया था February में, फ्रांस के प्रधानमंत्री, तो वहां पर भारत में आए थे, वो जयपुर भी गए थे। तब तब से जो है वो फ्रांस का यहाँ पर ये डिसाइड हुआ है कि दोनों मिलकर के जो है इस चीज को बढ़ावा देंगे आगे चल के। तो वैश्वीकरण बढ़ाया गया है। यूपीआई जो कि एक डिजिटल भुगतान की प्रणाली है और उसको जो है आरबीआई जो है पूरा विनियमित करता है, लेकिन इसको बनाया है भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम NPCI, National Payments Corporation of India द्वारा बनाया गया। 2016 में लॉन्च किया गया था। पीयर टू पीयर और बैंक टू बैंक आप ट्रांसफर कर सकते हो, आप सभी लोग जानते हैं, हर कोई इसे यहाँ पर करता है। क्यूआर कोड के तहत आप पूरे इसको करते हो, आपके पूरे खाते में जो है वो बात, वो पूरा जो अमाउंट है पहुंच जाता है। डिजिटल करेंसी है, आपके हाथ में तो नहीं आती, पर डिजिटल करेंसी इस तरीके से रहती है।
तो ये सर, सरकार ने स्थापना ही इसलिए की थी ताकि डिजिटल जो चीजें होती हैं उसको बढ़ावा दिया जा सके। ठीक है भाई, तो ये था यूपीआई का वैश्वीकरण। ये सवाल जो है ना मैं बता रही हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है कि अभी हाल फिलहाल में ऐसी कौन सी कंट्री ने इस चीज को लागू कर दिया है। अच्छा, अब एक पता है इससे सवाल क्या बन सकता है, अब आप सोचो कि इससे ये भी तो सवाल बन सकता है ना कि भाई ऐसी कौन सी पहली कंट्रीज हैं वो जो कि यूपीआई की जो है पेमेंट को एक्सेप्ट करती हैं, है ना। हो सकता है ना ये इंडिया जो है वो और कौन कौन सी कंट्री में यहाँ पर जो है यूपीआई, इंडिया के अलावा आप कहाँ कहाँ पे और यूपीआई कर सकते हो जहाँ पर ये एक्सेप्ट हो जाएगी। तो इसकी लिस्ट आप काफी बढ़ चुकी है, पहले ऐसा नहीं है। सबसे पहली कंट्री पूछता है कि कौन थी, वो तो थी भाई भूटान। सबसे पहली कंट्री थी भूटान जहाँ पे इसको एक्सेप्ट किया गया 2021 में। उसके बाद फिर यूएई में किया गया था 2022 में, फिर मलेशिया में भी किया गया था, फिर सिंगापुर में 2023 में, नेपाल में। आप ये नोट कर लो, सारे क्वेश्चन आ सकता है इस पे। ओमान, कतर, रशिया, फ्रांस ने तो अभी किया आपको पता है 2 फरवरी 2024 को किया है। उसके बाद श्रीलंका ने किया 12 फरवरी को, श्रीलंका, और फिर मॉरिशस। तो ये कंट्रीज है जहाँ पर अभी यूपीआई एक्सेप्टेड है, इसको याद रखिएगा पहली कौन सी थी और किस किस में एक्सेप्टेड है। ये सीधा सवाल बन सकता है कि कहाँ कहाँ पे एक्सेप्टेड है। चलिए अब 2 फरवरी से मैं एक और आर्टिकल लेके आई हूँ यहाँ पर आपके सामने, विश्व आर्द्र भूमि दिवस, वर्ल्ड वेटलैंड्स डे 2024 का भारत के इंदौर में इसको बनाया गया है, सीरपुर झील पर। और ये कार्यक्रम मध्य प्रदेश सरकार के सहयोग से किया गया। इसका इस बार का जो मुख्य विषय थीम था वो था वेटलैंड्स एंड ह्यूमन वेलबींग, जिसका काम था कि भाई ह्यूमन वेलबींग का ध्यान दिया जा सके। आप सभी लोग जानते हैं कि वेटलैंड्स जो हैं वो कितने ज्यादा हमारे लिए जरूरी होते हैं। मेरे हिसाब से बहुत से बच्चों को वेटलैंड्स के बारे में ऑलरेडी आता होगा, ठीक है। इसके ऊपर जो है Gyan sir की आपको एक वीडियो भी मिल जाएगी जिसमें पूरी रामसर साइट्स को उन्होंने एक्सप्लेन किया है। मैं आपको एक बार शॉर्ट में फटाफट रिवाइज करा रही हूँ कि इसका मतलब क्या है। देखो, वेटलैंड होते हैं नमी या दलदली भूमि वाले क्षेत्र, ठीक है, जहाँ पर भरपूर नमी पाई जाती है लेकिन उसको कोई लाभ नहीं मिलता है। तो आर्द्र भूमि जल को प्रदूषण से मुक्त बनाती है और आर्द्र भूमि वह क्षेत्र होता है जहाँ पर वर्ष भर आंशिक रूप से या पूर्णतः जल से वो चीज वो जगह भरी रहती है। तो वेटलैंड्स जो है इसको पूरा ब, इसको बचाने के लिए 2 फरवरी को ईरान के रामसर जगह पर इसको बचाने के लिए एक सम्मेलन आयोजित होता है। तब से इसका नाम जो है वो क्या पड़ गया, रामसर कन्वेंशन या फिर रामसर साइट्स। ठीक है, तो इसको करा किया गया और पहली बार इसका जो दिवस है वो उन्नीस सौ सत्तानवे में 1997 में मनाया गया था और तब से ये चीज जो है वो चलती आ रही है, धीरे धीरे करके बढ़ती जा रही है ये चीजें और आप लोगों को ये सब रामसर साइट्स के बारे में पता होना चाहिए। ठीक है, भारत की पहली रामसर साइट चिल्का लेक थी, ये भी पता होना चाहिए। कितनी साइट्स हैं, क्या है, क्या नाम है उनके, कब कब जुड़ते हैं, ये सब याद रखना पड़ेगा। नामों के साथ आपको सारा याद रखना पड़ेगा, ठीक है ना। नाम खूब पूछे जाते हैं। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे ये जो है वो महत्व दिया गया है। ठीक है भाई, तो जरा मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए कि भारत में कितनी कुल रामसर साइट्स और कौन से राज्य के पास सबसे ज्यादा रामसर साइट्स हैं। ठीक है, आप फर्स्ट और सेकंड राज्य का नाम बताएंगे कि पहले राज्य के पास कितनी है इस समय और सेकंड के पास कितनी है। ये 2024 के हिसाब से आपको आंकड़ा बताना है। मैं चलो मान के चलती हूँ 2024 का आधा ले लेते हैं, आप मई के हिसाब से बता दो, अप्रैल या मई के हिसाब से कितनी है। ठीक है, अब 80 हो गई है, वैसे तो सामने लिखा भी हो, पर फिर भी आप लोग भी मुझे बताइए कहाँ पे ज्यादा है। ऐसे आता है एक नया पोर्टल है जिसका नाम है घर। एनसीपीसीआर ने बच्चों के पुनर्वास और प्रत्यावर्तन के लिए एक घर गो होम एंड रीयूनाइट करके एक पूरा पोर्टल जो है उसको स्थापित करा है। घर पोर्टल जो है किशोर न्याय अधिनियम 2015 के अनुसार बच्चों के पुनर्वास और प्रत्यावर्तन के लिए डिजिटल निगरानी है। वही सेम फिर से अभी हमने पढ़ा कि जो हमारे राष्ट्रीय तट रक्षक हैं, तट वहां पे डिजिटल हो गया, हमने पढ़ा कोयला क्षेत्र में हो गया। अब वैसे ही हम पढ़ रहे हैं कि बच्चों के लिए भी पुनर्वास के लिए एक नया घर करके नाम है गो होम एंड रीयूनाइट के लिए। इसके साथ में महिला और बाल विकास मंत्रालय भी यहाँ पर जुड़ रहा है। जितने भी ऐसे बच्चे हैं जो लापता पाए गए हैं उनको ट्रैक रखने के उद्देश्य से ट्रैक चाइल्ड पोर्टल का जो है वो निर्माण किया है, विकसित किया है। ठीक है, और इस प्रकार से एक घर पोर्टल शुरुआत की गई है, पूछा जा सकता है इसके ऊपर। और इस जो है घर पोर्टल पर जो है पांच हजार से ज्यादा बच्चों को जो है वो रजिस्टर पंजीकृत कराया जा चुका है। शीघ्र स्वदेश वापसी के लिए बच्चों के मामले को जितने भी इस तरह की चीजें होती हैं वो डिजिटल तरीके से उसका जो ट्रांसफर होता है, जो भी उसमें केसेस होते हैं वो फटाफट से सॉल्व कराने की जो है वो कोशिश में लगे जाते हैं। तो इस प्रकार से ये पूरा एक आर्टिकल है, इसको भी दिमाग में रखने, क्योंकि ऐसे आर्टिकल्स भी एग्जाम में सीधा सीधा पूछे जाते हैं। सीधा पूछा जाता है क्या है, कहाँ पर क्या है, तो एग्जाम में आएगा इससे क्वेश्चन। तो आप लोगों से एक उम्मीद है कि आप इस पूरे को पढ़ के जाओ और इस पे क्वेश्चन बनेगा तो उसको आपको लर्न भी करना पड़ेगा, ठीक है ना। अगला आता है क्ली कीसेज उद्घाटन। अभी कॉमनवेल्थ लीग एजुकेशन सोसाइटी जो है, क्लिया कहते हैं जिसको, कॉमनवेल्थ अटॉर्नी और सॉलिसिटर general कॉन्फ्रेंस का उद्घाटन उन्होंने किया है, जिसका विषय था न्याय वितरण में सीमा पार चुनौतियां। ठीक है, न्याय परिवर्तन किस प्रकार से होता है, कानूनी शिक्षा कैसे दी जाती है, उसके लिए यहाँ पर एक, एक पूरा clear Commonwealth legal education association नाम है ना, तो लीगल पूरी चीजों के ऊपर जो है वो ध्यान दिया जाएगा। लीगल जो चीजें हैं उस पर ध्यान देने के लिए ये एक शुरुआत की गई है। सो इस प्रकार से याद रखना, जिसकी शुरुआत जैसे हुई है, जिस नाम से हुई है, जिसने की है, वो उसको उसी प्रकार से नाम को याद रखना पड़ेगा कि सवाल सीधा ऐसे ही बनते हैं। ठीक है, तो इसको लिख लो आप लोग, कानूनी प्रणाली में सुधार करने के लिए इसको शुरुआत किया गया है। ऐसे ही आईएनएस संधायक का कमीशन सर्वे किया गया है। ठीक है, हमारी I N S I N S का मतलब क्या होता है? इंडियन नेवल शिप। संधायक नाम से एक इंडियन नेवल शिप का कमीशन हुआ। कमीशन का मतलब उसको अब मतलब तरीके से अब उसको चलाने के लिए मंजूरी मिल गई। ठीक है, तो इस ये एक जहाज है और ये भारतीय नौसेना में शामिल हो गया है। इसका जिसका उद्देश्य जो है वो सुरक्षित समुद्री नेविगेशन करना है, समुद्र के ऊपर हर समय सुरक्षा रहे, इसको यहाँ पर वो इंश्योर, इंश्योर का मतलब वो देखेंगे यहाँ पर कि ये चीज कभी भी नहीं मिटनी चाहिए, हमेशा ही ये चीज होनी चाहिए। तो उसके लिए इस बात की शुरुआत जो है वो की गई। ठीक है, तो ऐसे सवाल भी एग्जाम में सीधा पूछे जाते हैं, किसमें क्या शुरुआत की गई है, कब की गई है, तो आप लोगों को ऐसे ही सीधा इन क्वेश्चंस को पढ़ के जाना पड़ेगा। तो आप लोग इसको अच्छे से लिख लो अपने नोट्स में, जहां जहां पे भी आप अपने नोट्स बनाते हो, क्योंकि नोट्स बनाते तो हो ही आप सभी लोग, लिखते हो, तो वहां पर भी लिख लेना, नाम, नाम आपको पता होना चाहिए। और ये जो पूरा जहाज है मैं आपको बता दूं, ये हाइड्रोग्राफिक उपकरणों से बना हुआ है ताकि भारत के समुद्री हितों को और बढ़ावा दिया जा सके। इसकी कुल लागत में अस्सी प्रतिशत से ज्यादा स्वदेशी सामग्री का उपयोग जो है वो किया गया। तो ये वही है कि भारत के तरीकों से इसको बनाया गया है। अच्छा, अगला बता दूं मैं आपको, बहुत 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 ज्यादा जरूरी है, आप सभी लोग जो भी यहाँ पर मेरा इस वीडियो को देख रहे हो, आप सभी लोगों को इसको तो बहुत अच्छे से लर्न करके जाना पड़ेगा, जिसका नाम है व्योमित्र। देखो, आपको पता है कि भारत जो इसरो है वो गगनयान के लिए न्यूज में था। आपको मैंने जब पिछली वीडियो करवाई थी जनवरी वाली, उसमें मैंने बताया था इसरो जो है वो एक आदित्य एल वन मिशन ला रहा है। मैंने बताया था ना आदित्य एल वन, वो क्या था? सन की स्टडी के लिए, सूरज के लिए। अब इसरो गगनयान मिशन लेके आया है, मानव के साथ मानवों को अंतरिक्ष में भेजा जाएगा और उनको वहां पे भेजने में एक अंतरिक्ष यात्री, एक रोबोट भी रहेगा, और वो रोबोट एक महिला है जिसका नाम है व्योममित्र। व्योममित्र का संस्कृत में भी अर्थ होता है अंतरिक्ष मित्र, जो कि वहां पे निगरानी रखना, अलर्ट देगा, मतलब मदद करेगा, हमारे बाकी जो मानव है उनकी मदद करेगा। तो ये मानव रहित व्योममित्र जो है, ये मिशन वर्ष 2024 की तीसरी तिमाही के लिए निर्धारित है, जबकि मानव युक्त गगनयान जो है वो 2025 के लिए बनाया गया है। तो गगनयान जो परियोजना जो इसरो तैयार कर रहा है, इसमें अंतरिक्ष यात्रियों को 400 किलोमीटर की कक्षा में लॉन्च करके उन्हें सुरक्षित रूप से पृथ्वी पर वापस लाने का पूरा एक तैयारी की गई। सब कुछ तैयारी भी हो चुकी है, अब इसको प्रॉपर तरीके से लॉन्च करने की जरूरत है। तो इसरो आप देख सकते हो काफी सारी चीजों के लिए न्यूज में है, गगनयान, आदित्य एल वन और निसार। निसार भी आप लोगों को मैंने बताया था जो हमने नासा के साथ मिलकर के तैयारी करी है उसके लिए। और अभी आपको पता है कि चंद्रयान थ्री के लिए तो वो बहुत ज्यादा न्यूज में था ही, तो ये अब याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऐसे आता है स्वदेशी तकनीकी हस्तांतरण, डिजिटल इंडिया फ्यूचर लैब समिट 2024 का जो हुआ था उसमें तीन स्वदेशी प्रौद्योगिकियों को बारह उद्योगों में स्थानांतरित जो है वो किया जा रहा है। ठीक है, ये वाला जो पूरा एक तैयारी जो है वो की जा रही है। फ्लेक्सी फ्लीट जो कि सबसे बड़ी प्रबंधन प्रणाली रहेगी इसकी, ऐसे लिखा जाता है फ्लेक्सी, वो ऐसे लिखते हैं इसको फ्लेक्सी फ्लीट। ठीक है, ये संचालन को अनुकूलित करेगा पूरे तरीके से। और ये जो प्रौद्योगिकी का हस्तांतरण किया जाएगा ये हमारे प्रधानमंत्री की ही पहल है, जो कि यहाँ पर विकसित भारत दो के हिसाब से वो चला रहे हैं। इसमें जो भी आदान प्रदान होगा वो सब कुछ यहाँ पर जो भी उद्योग जगत वाले लोग हैं उनकी मौजूदगी में ही इसको किया जाएगा। ऐसे ही अगला आता है डिजी यात्रा। डिजी यात्रा आपको पता है कि जब भी आप यात्रा करते हो हवाई हवाई जहाज से, उस समय आप डिजी यात्रा जो है उसको आप अपने फोन में इंस्टॉल कर सकते हो, उससे आपको काफी आसानी हो जाएगी आने जाने में। जो लाइंस लगती हैं लंबी लंबी उससे आप मुक्त हो जाते हो। तो डिजी यात्रा सेंट्रल इकोसिस्टम करके एक स्टार्ट किया गया है, जिसका मौलिक सिद्धांत है गोपनीयता के साथ डिजाइन करना। ठीक है, इसको प्रॉपर तरीके से किया गया है, जिसमें अब जैसे मान लो आपने डिजी यात्रा में अपनी सारी डिटेल्स डाली, आपने अपना नाम डाला, ईमेल आईडी, फोन नंबर, आपका आधार कार्ड नंबर, उसके बाद आपने अपना पासपोर्ट का वो सब कुछ डाला। पासपोर्ट तो नहीं, मतलब आपने जो भी वहां पर आपके पास अवेलेबल है, आपकी फ्लाइट का नंबर वगैरह सब कुछ डाला आपने यहाँ पर, तो आप सब कुछ जो है उनके साथ साझा करते हो अपनी डेटा को। अब ये बोला कि आपकी फिर आप उड़ान भर लिया आपने, चले गए आप अपनी जगह पर, तो उड़ान के प्रस्थान के 24 घंटे बाद जो सभी व्यक्तिगत डेटा होता है उसको सिस्टम से हटा दिया जाता है ताकि गोपनीयता बनी रहे। तो मेरे हिसाब से काफी अच्छी चीज है। ठीक है, तो जो डिजी यात्रा की जितनी भी प्रक्रियाएं होती है वो सर्ट इन, जो हमारे भारत की सबसे बड़ी साइबर से जुड़ी हुई इमरजेंसी की एक रिस्पॉन्स फोर्स है, जो कि सारा काम देखती है इमरजेंसी के लिए। तो अगर आप में से कोई भी ऐसा व्यक्ति है जो फ्लाइट से ट्रैवल करता है फ्रिक्वेंटली, जा, ज्यादा जाता आता है, या फिर कोई उसके भाई बहन है और कोई भी व्यक्ति है, तो आप लोगों से एक एडवाइस है कि उनको आप ये बता सकते हो कि अगर आप लंबी लंबी लाइनों से बचना चाहते हो तो आप आसानी से डिजी यात्रा को अपने फोन में इंस्टॉल करो, बाकी जितना भी चीजें वो डिजी यात्रा के माध्यम से ही आपको सारी चीजें मिलती रही। डिजी यात्रा इसमें काफी योगदान अच्छा दे देती है और काफी बढ़िया रहता है वो चीज पर। ठीक है, तो लेकिन उसमें गोपनीयता बनी रहती है, ऐसा भी हमारे को बिल्कुल बता दिया गया है। अगला आता है सफल अभ्यास उड़ान परीक्षण। हमारा डीआरडीओ फिर से एक और चीज के लिए न्यूज में है। उन्होंने high speed expendable aerial target HEAT के नाम से जो है उन्होंने अपना पूरा सफलतापूर्वक इसको कर दिया है, वो जो उसको उड़ान को उड़ीसा के चांदीपुर में इसका पूरा प्रशिक्षण किया गया था, जिसमें वहां पर उसकी सहन शक्ति, गति, गतिशीलता, ऊंचाई, सीमा सब चीजों को तय किया गया था। वैमानिकी विकास प्रस्थान द्वारा इसको पूरा डिसाइड किया गया, जिसके अंदर H A L Hindustan Aeronautics Limited, L N T, Larsen and Toubro, इन सब ने यहाँ पर <clears throat> जो है प्रशिक्षण पूरा सिस्टम को तैयार करवाया है। तो वहीं पर ही उड़ान पूर्व जांच, डेटा रिकॉर्डिंग करना, सब कुछ यहीं पर ही डीआरडीओ कर लिया करेगा। तो डीआरडीओ देख सकते हो आप, डीआरडीओ है, ये सब कितने सारी चीजों के लिए न्यूज में।
अब आता है काले गर्दन वाले क्रेन का संरक्षण। ये क्या है? ये एक एनिमल है, भारत का वन्य जीव संस्थान इस चीज को अब देख रहा है कि कि आजकल काली गर्दन वाले जो सा, सारस है, क्रेन जिसे कहते हैं, क्रेन का हिंदी में मतलब होता है सारस, उनका आकलन कर रहा है, उनकी काउंटिंग चल रही है। तो ऐसा देखा गया था कि जब सर्दियां थी तब लद्दाख में लगभग 69 से 66 से 69 थी और अरुणाचल प्रदेश में 11। तो काली जो गर्दन वाली क्रेन है उसको सुरक्षा के लिए 1972 में इसको शुरुआत की गई है और लुप्त प्राय प्रजातियों में इसको इंक्लूड भी किया गया है। सो इसको सोचा जा रहा है कि इसको आप प्रोटेक्ट करेंगे। ये लद्दाख के चांगथांग अभ्यारण्य में है। सोकार वेटलैंड में सोकार ऐसे लिखते हैं, सोकर। ये एक लेक झील का नाम है। काली गर्दन वाली जो क्रेन है उनके लिए इसे ब्लैक नेक्ड क्रेन कहते हैं। महत्वपूर्ण चारागाह स्थान है, वहीं पर वो प्रजनन भी करते हैं। तो उनको बचाने के लिए योजनाएं जैसे प्रोजेक्ट टाइगर है, प्रोजेक्ट एलिफेंट है, चलते हैं ना ऐसे प्रोजेक्ट, ताकि हम एक पर्टिकुलर जो हमारी एक विशिष्ट स्पीशीज है, प्रजाति, उसको उसको कंजर्व कर सके। इसी प्रकार से ये वाले भी कंजर्वेशन के चल रहे हैं, ठीक है। अगर आपको जो भी मैं यहाँ पर पढ़ा रही हूँ उसकी पीडीएफ चाहिए तो जो मैंने थोड़ी देर पहले आपको नंबर्स बताए थे वीडियो की स्टार्टिंग में, उस पे आप जो है कॉल करके अपना ग्रुप को यहाँ पर आसानी से ज्वाइन कर सकते हो। वहां पर आपको सारी इंफॉर्मेशन, चाहे वो PIB की हो, कुरुक्षेत्र की हो, योजना की हो, सभी मैगजीन्स की सारी चीजें उपलब्ध हो जाएंगी। आप लोगों से एक ये अनुरोध है कि आप उसी को ज्वाइन करो ताकि आपको सारी चीजें वहां पर मिलती है, ठीक है। और वापस आते हैं इसी पे ही, भारत सरकार इसको जो है वो पर्यावरण के को बचाने के तहत इस पूरी योजना को लागू कर रही है, याद रखिएगा इसको। ऐसे ही अगला आर्टिकल आता है परीक्षा के कदाचार पर अंकुश लगाना। अभी आपको पता है कि काफी जबरदस्त जो है भारत के अंदर पेपर लीक हो जाते हैं, है ना, बहुत से बच्चों को इसकी पूरी सच्चाई जानते हैं। तब यहाँ पर इसी के लिए एक कदाचार, परीक्षा कदाचार जैसा एक सार्वजनिक परीक्षा विधेयक लेके आया गया था, जिसमें यही बोला गया था कि आप मौद्रिक लाभ के लिए जितने भी संगठित समूह होते हैं और संस्थान होते हैं वो इस तरीके की चीजें जो करते हैं उसको रोक लगाया जाए, जिसके लिए उन्होंने ऑलरेडी ऑनलाइन परीक्षा भी लागू करी थी, है ना। लेकिन धोखाधड़ी वहां पर भी हुई है। धोखाधड़ी के लिए अगर कोई भी इस, इस प्रकार की धोखाधड़ी करते हुए पकड़ा जाता है तो उसको 3 से 5 वर्ष का कारावास होना चाहिए और उस संगठन को धोखाधड़ी के अपराधों में उसके लोगों को 5 से 10 साल की जो है कारावास होनी चाहिए और 1 करोड़ रुपए का अर्थदंड जो है उनको होना चाहिए, ताकि ये सब चीजें खत्म हो। इस पूरे में, इसमें पूरा संघ सेवा लोक आयोग, UPSC पूरा आएगा, कर्मचारी लोक आयोग, रेलवे, बैंकिंग, सारी परीक्षाएं इसमें शामिल हैं। ऐसी जो भी एजेंसी जो यहाँ पर कंप्यूटर पर आधारित परीक्षाएं कराती है, जो कि बहुत जरूरी है। ये विधेयक आना भारत में बहुत जरूरी है, क्योंकि इतनी जबरदस्त लीकिंग की जो चीजें होती हैं कि पेपर लीक हो गया, पेपर यहाँ पर पता पहले ही टेलीग्राम पे आ गया, अरे बहुत सुनने में देखने को मिलता है ना इस प्रकार की चीजें कि बहुत जल्दी ही कोई पेपर जो है वो टेलीग्राम पे आ जाता है, पहले ही कुछ ना कुछ पता चल जाता है।
तो वो चीजें खत्म करने के लिए ही इस पूरी योजना को शुरुआत की गई है। तो वो योजना इसी प्रकार से आप याद रखिए। अगला आता है श्रेष्ठ करके एक स्कीम जिस जो कि अनुसूचित जातियों के लिए है, भारत में एससी के लिए। अनुसूचित जाति वाले जितने भी क्षेत्र हैं जो कि नौवीं से ग्यारहवीं कक्षा के जितने भी बच्चे हैं उनको सीबीएसई और राज्य बोर्ड से जो है यहाँ पर निजी आवासीय स्कूलों में वित्तीय सहायता जो है वो प्रदान की जाएँगी। उनके लिए आवासीय और गैर आवासीय विद्यालयों में हर जगह पर वित्तीय सहायता जो है वो प्रदान की जाएगी, ठीक है। तो ताकि अनुसूचित जाति के बच्चे जो हैं, छात्र हैं, वो बाकी कक्षा के बराबर जो है वो पहुँच सके। इसमें दो मोड रहेंगे। मोड एक रहेगा जिसमें प्रत्येक वर्ष जो है श्रेष्ठता के लिए यहाँ पर पहले तो राष्ट्रीय प्रवेश परीक्षा की जाएगी। तीन हजार मेधावी जो एससी कास्ट से बिलोंग करने वाले बच्चे हैं उनको चूज किया जाएगा, ठीक है। तो और मोड वन के तहत जो है मोड मतलब ऐसे है मोड मॉड्यूल, नौवीं और दसवीं में परिश, परि जो है प्रवेश दिया जाता है और बारहवीं कक्षा पूरी होने तक उनको वित्तीय सहायता पूरी तरीके से दी जाती है। और आगे भी बारहवीं कक्षा पूरी करने के बाद भी उनको आगे की पढ़ाई करने के लिए भी यहाँ पर लाभ जो है वो दिया जाता है, ताकि बच्चों को, बच्चों की पढ़ाई में जो पैसा है वो कभी भी बाधा ना बने, उसी के लिए इस पूरे को शुरुआत की गई, ठीक है भाई। तो इस तरीके से याद रखिएगा। बाकी ऐसे ही हमारे और आर्टिकल्स भी हैं। भारत में जलन चुनौती है, ऊर्जा सप्ताह भी मनाया गया उससे जुड़ा हुआ आर्टिकल है। भारत में चावल का जो लॉन्च किया उसका आर्टिकल है, उल्लास मेला, जनजातीय विधेयक है, जम्मू कश्मीर के ऊपर काफी सारी चीजें हैं, तेल मांग के ऊपर है। उसके अलावा आप देख सकते हो नीदरलैंड्स के साथ मातृ व्यवस्था के ऊपर है, डिजिटल प्रकृति के है जो आगे बढ़ाने के लिए आर्द्र भूमि अभियान के ऊपर है, मत्स्य किसान के ऊपर है। तो इस प्रकार से काफी सारे आर्टिकल्स हैं आपके सामने। रेलवे विस्तार मैंने आपको दिखाया था सबसे पहले, इंडेक्स जो टेबल दिखाया था। तो अपने पास बहुत सारे आर्टिकल्स हैं पढ़ने के लिए, लेकिन इसके लिए आपको जो है आप वीडियो में इतना ही कराया जाएगा। और इस वीडियो को अगर आप पांच हजार से ज्यादा व्यूज देते हैं, आप इसको शेयर करते हो, लाइक करते हो, तो आपको ये हर महीने जो है वो उपलब्ध कराई जाएँगी, वरना ये फिर मेंबर्स के लिए हो जाएँगे। तो आप लोगों से एक गुजारिश है कि इस वीडियो पे व्यूज लेकर के आइए, ताकि इसको आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल सके। आप अपने जो भी आपके आस पड़ोस के बच्चे हैं या जो भी आपके दोस्त हैं उनको आप ये शेयर कीजिए। दूसरी बात, आप इस पे कमेंट भी करिए कि आपको ये किस तरीके से समझ में आया, जितना पढ़ाया उतना समझ में आया, क्योंकि बाकी के लिए तो आपको पेड ग्रुप ज्वाइन करना ही पड़ेगा, क्योंकि इतनी बड़ी जो है वो समरी वो पूरी एक आधे घंटे के वीडियो में पॉसिबल नहीं है। तो आप लोगों से एक छोटी सी यही गुजारिश है कि इसको ज्यादा से ज्यादा बढ़ाइए, ज्यादा से ज्यादा पढ़िए। कोई डाउट है तो इसमें आप पूछिए, इसमें जितनी भी चीजें कुछ भी हैं आप कमेंट बॉक्स में बताइए, ताकि आप लोगों को ये फ्रीली आराम से मिल सके, वरना आपको फ्री नहीं मिलेंगी तो आपको भी बहुत समस्या होगी, है ना। तो आपको, आपको अगर फ्री चाहिए तो इस पर व्यूज लेकर के आइए, व्यूज ऐसे ही आएँगे, फ्री आपको मिलते रहेंगे।
ठीक है भाई, तो आप सभी लोगों को इस पूरे को ज्वाइन करना है, सारी चीजें मुझे बतानी है, और बाकी मिलते हैं आप सभी लोगों से नेक्स्ट लेक्चर में। तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद। बाकी पेड ग्रुप ज्वाइन कर लीजिएगा और इसी का इंग्लिश वर्जन भी आपको अपलोड किया हुआ मिलेगा, और आगे ऐसे ही जो और महीनों के current affairs है वो भी आपको इसी तरीके से मिलते ही रहेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, जय हिंद।